नमस्कार मित्रों, मैं हूं पंडित संजय मिश्रा और आपके लिए विशेष जो है यह जो है कार्यक्रम लेके आया है Expose India channel. Expose India channel को आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके हित के लिए ज्योतिष और धर्म से संबंधित कार्यक्रम लगातार जो है आपको दिखा रहे हैं कि नवरात्रि का विशेष कार्यक्रम आज का दिन है, विशेष जो है माता का आठवां दिन, आठवें स्वरूप का, जो कि महागौरी का स्वरूप है। महागौरी आठवां स्वरूप और ग्रह कौन से अनुकूल होंगे वह भी आपको बताएंगे कि कौन से ग्रह अनुकूल होंगे, कौन से भाव आपके मजबूत होंगे और क्या-क्या मिलेगा आपको। तो महागौरी के स्वरूप को प्रसन्न करने के लिए, महादेवी को प्रसन्न करने के लिए, महागौरी को प्रसन्न जब करेंगे आप तो विशेष रूप से आपके राहु ग्रह मजबूत होंगे, राहु अनुकूल होंगे, उनकी शुभता बढ़ेगी राहु की। राहु देते क्या हैं आपको? राहु जो है सबसे पहले शास्त्रों में वर्णन है कि आपको जो है पराक्रम देते हैं। राहु जो है पराक्रम देते हैं, शत्रुओं का जो है दमन करते हैं। शत्रु एक तरह से रोगों को भी कह सकते हैं, रोगों का भी दमन करते हैं, क्योंकि आजकल तो सबसे बड़े शत्रु रोग ही हैं। रोग आदमी को परेशान कर देते हैं। जो प्रत्यक्ष शत्रु होते हैं उनसे भी ज़्यादा रोग जो है प्रभावी हो गए हैं आजकल। तो आप जो है राहु को अनुकूल कर सकते हैं, रोगों का दमन कर सकते हैं और कार्यों में जो अड़चने आती हैं उनको दूर कर सकते हैं। आपको जो है जब बिस्तर पर जाते हैं तो नींद नहीं आती, वह भी राहु ही उसके कारक हैं। नींद नहीं देते, जल्द नींद आने ही नहीं देते। आप, आप जो है परेशान रहते हैं, करवटें बदलते रहते हैं, सोने में दिक्कत है। और क्या दिक्कतें देते हैं राहु आपको? बिना मतलब के, बिना सिर पैर के जो है ना सोचेंगे, फालतू चीजें सोचेंगे, डरेंगे और लोगों को भी डराएंगे, भैया ऐसा न हो जाए, ऐसा न हो जाए, छत न गिर जाए, हाँ कहीं भूकंप न आ जाए, ऐसी ऐसी ऊटपटांग चीजें जो है राहु आपको जो है मन में जो है दुर्भावनाएं, निगेटिविटी लाता है। राहु को अनुकूल कैसे करेंगे? राहु अगर अनुकूल नहीं है तो क्या-क्या दिक्कतें देते हैं जीवन में? आपके कार्यों में जो है अड़चनें आती हैं, आपका मानसिक जो स्थिति है वो विचलित रहता है। अगर कहीं दुर्भाग्य से राहु चंद्रमा एक साथ बैठ गए तो बहुत ही खराब योग है, या राहु सूर्य एक साथ बैठ गए, यह भी बहुत खराब योग है। हालांकि राहु अगर शुभ ग्रहों के साथ बैठते हैं तो खराब ही फल देते हैं। अगर बृहस्पति के साथ बैठ गए तो गुरु चांडाल दोष बना देते हैं। आदमी का जो है वो मान सम्मान सब में कमी, दिक्कतें, आपको ऊंचा पद मिलने में दिक्कतें। अब अगर शुक्र के साथ बैठ गए तो आपको सुख ही नहीं देंगे, सुख में अड़चने लाएंगे।
दाम्पत्य सुख प्रभावित कर देंगे। तो महागौरी का जो स्वरूप है आठवां, उससे राहु अनुकूल होते हैं। अब महागौरी को कैसे आप प्रसन्न करेंगे? बुधवार का दिन भी है, बहुत बढ़िया दिन है, देवी का दिन है, गणेश जी का दिन है। तो क्या करना है आपको? विशेष रूप से लाल रंग के आसन ऊनी हो तो अति उत्तम है, उस पर बैठिए, पूरब की तरफ मुंह करके प्रातः काल जो है महागौरी का ध्यान कीजिए। महागौरी एक तरह से पार्वती माता को भी कहा गया है। महागौरी को अनुकूल करने के लिए आप विशेष रूप से लाल फूल माता को समर्पित करिए और आप जो है विशेष रूप से क्या करेंगे कि चंदन की खुशबू वाली जो है धूप बत्ती जलाइए और चंदन की खुशबू वाला जो है इत्र समर्पित करिए माता को। बहुत ही गजब का उपाय है। और इसके साथ आप क्या करेंगे कि भाई बहुत ही राहु आपका खराब है और उसको अनुकूल करना है आपको, तो राहु को अनुकूल करने के लिए बहुत ही सरल उपाय है। क्या करेंगे आप कि राहु जो है मन को परेशान करता है, मन को विचलित करता है, तो मन को ही कंट्रोल करना है आपको, मन को ही माता को ये मनाना है आपको कि आपका राहु जो है सही हो जाए। जो दिक्कतें दे रहा है, पराक्रम में कमी दे रहा है, साहस में कमी दे रहा है, निगेटिविटी भर रहा है, वो उससे आपको पीछा छुड़ाएं, मुक्ति दिलाएं। तो राहु पराक्रम भी बढ़ा दे आपका माँ महागौरी के कृपा से। तो विशेष रूप से राहु को अनुकूल करने के लिए आप जो है माता महागौरी के मंत्रों का जाप करना होगा। कैसे? सुगंधित वातावरण बना के देसी घी या तिल के तेल का दीपक जला के, अथवा आप चमेली के तेल का दीपक भी जला सकते हैं। चमेली के तेल का दीपक जला सकते हैं, उससे आपका पूरा जो है जहाँ पर आप आराधना साधना कर रहे हैं पूरा वो परिसर सुगंधित हो जाएगा। तो चमेली के तेल का भी दीपक जला सकते हैं, सुगंधित जो है धूप जला सकते हैं चंदन वाला, और चंदन के खुशबू वाला इत्र परफ्यूम आदि जो है माता को समर्पित करिए, चढ़ाइए। और विशेष रूप से राहु को अनुकूल करने के लिए आप जो है काला जामुन समर्पित करिए। और संख्या कितनी होगी? चार काला जामुन कम से कम, चार हो अथवा तेरह हो, और तेरह के अलावा आप बाईस जो है गुलाब जामुन भी चढ़ा सकते हैं अपनी सामर्थ्य के अनुसार। काला वाला काला जामुन वो चढ़ाना है आपको, प्रेम से चढ़ाइए, भोग लगाइए माता को। अब देखिए राहु कैसे अनुकूल होते हैं। फिर आपको राहु के मंत्र का या माता के मंत्र का जाप करना है, और वह जाप कैसे करेंगे? विशेष रूप से कम से कम आपको जो है चार माला जाप करना चाहिए, अथवा चार माला या तेरह जो है माला करें तो अति उत्तम रहेगा। कैसे करेंगे आप? ओम रा राहवे नमः, यह जो है मंत्र है। और विशेष रूप से जो देवी का मंत्र है ओम महागौर्यै नमः, ओम दू दुर्गायै नमः, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे।
इन मंत्रों का जब जाप करेंगे आप तो विशेष रूप से माता जो है प्रसन्न होंगी और आपके ऊपर जो है राहु भी अनुकूल होंगे, राहु की कृपा होगी। इसके बाद जब जप पूरा हो जाए तो आपको जैसे कि सब पता है कि जप को माता के सामने समर्पित करना है, जल को जो है गिरा के नीचे और उसको सिर से लगाना है, ऐसा करें। और साथ में जो है राहु को अनुकूल करने के लिए एक विशेष आपको उपाय हम बताते हैं कि कैसे जो है राहु को और अनुकूल किया जा सकता है। एक आप चांदी का छल्ला जो है चढ़ाएं, सबसे छोटी उंगली के नाप का चांदी का छल्ला माता के चरणों में समर्पित कर दीजिए। और उसको जब पूजा पूरा हो जाएगा, पूरी हो जाए पूजा, तो उसको जो है सबसे छोटी उंगली में आप धारण कर लीजिए। इससे क्या होगा कि आपके राहु जो है अनुकूल होंगे। मन का कारक है राहु, राहु जो है मन को जो है विचलित करता है, चांदी जो है मन को कंट्रोल करेगा आपको। उस चांदी के जो है छल्ले को धारण कर लीजिए, अथवा अगर आपकी सामर्थ्य है तो चांदी का कड़ा बना लीजिए, चांदी का कड़ा बनवा के और दाहिने हाथ में आप धारण कर लीजिए। ये जो है बहुत ही गजब का उपाय है, आप करेंगे आप प्रसन्न रहेंगे। तमाम जो राहु से संबंधित दिक्कतें हैं, राहु जो है विष से भी दिक्कतें देते हैं, राहु नशा करवाते हैं। अब आपकी नशा नहीं छूट रहा है, समझ लीजिए राहु आपको पीड़ित कर रहा है, कोई न कोई नशा आपके अंदर व्याप्त कर देंगे। तो नशा क्या है भाई? नशा नाश कर देता है आदमी का, परेशान कर देता है, रोगों की उत्पत्ति हो जाती है नशा की वजह से, तमाम तरह की दिक्कतें हैं नशा की वजह से। आपके जीवन साथी से नहीं पटेगी, पुरुष हैं तो पत्नी परेशान रहेगी, और पत्नी अगर नशा कर रही है दुर्भाग्यवश तो पुरुष जो है बेचारा कमाते कमाते परेशान रहेगा। नशा से ही जो है छुटकारा पाने के लिए ये उपाय कर सकते हैं आप, कोई भी कर सकते हैं, अपने पति के लिए, अपनी पत्नी के लिए, जीवन साथी के लिए। अगर वो नहीं कर रहे हैं तो आप कर लीजिए उनके लिए, देखिए कैसे उनका जीवन उज्जवल होता है। और एक उपाय बता देते हैं, क्या करेंगे, चंदन आप लकड़ी लाइए और एक पत्थर पे घिस के जो है उसको माता को पहले चढ़ाइए, शिव जी को चढ़ाइए, और उसके बाद खुद जो है चंदन का टीका लगा लीजिए। अगर पुरुष हैं तो सिर में लगा सकते हैं, अगर आप महिला हैं तो गले में लगा लीजिए, गले में भी, कंठ पे भी लगा सकते हैं, जहां शिव जी जो है विष धारण करते हैं। तो राहु क्या है, एक तरह से विष है, जहर है, और उसको कौन ठीक करता है? चंदन। तो चंदन की खुशबू भी देता है, साथ में शीतलता भी देता है। मिर्च मसाला आदि जो है गर्म चीज़ें, फास्ट फूड वगैरह ना खाएं, नहीं तो राहु और खराब होगा। और नशे से बचें, झूठ ना बोलें, सफाई रखें शरीर की, ये चीज़ें भी करना पड़ेगा आपको। अगर झूठ बोलेंगे, सफाई नहीं रखेंगे, लोगों को वादा करके पूरा नहीं करेंगे तो दिक्कतें बढ़ सकती हैं। तो ये जो है राहु का महा उपाय हमने बताया। साथ में राहु को अनुकूल करने के लिए आप एक उपाय और कर सकते हैं, बहुत ही सरल है। क्या करेंगे, मैं शुरू से ही बता रहा हूं कि माता को हवन कर सकते हैं। क्या, कौन सा हवन करेंगे? दुर्वा घास राहु का है समिधा, दुर्वा घास लाइए और छोटे छोटे जो है बंडल बना लीजिए, दस दस घासों का बंडल बना लीजिए और कम से कम चार बंडल बनाइए, तेरह बंडल बनाइए या बाईस बंडल बनाइए और उसको देसी घी में, गाय के ही घी में डुबो के और गाय के उपले पर अग्नि प्रज्वलित करके ओम रा राहवे स्वाहा, ओम रा राहवे स्वाहा ऐसे बोल के आप आहुतियां प्रदान करिए। इससे देखेंगे आपकी राहु आपके बहुत उत्तम हो जाएंगे। मैं सिर्फ नवरात्रि के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ये आप कभी भी कर सकते हैं। अगर आपका मन विचलित है, परेशान है, तो ये उपाय कर सकते हैं। अगर आपके गाय, आपको गाय का उपला नहीं मिलता तो आम की लकड़ी ले लीजिए, समिधा हवन कुंड में जो है रख के उसको प्रज्वलित कर लीजिए और उसमें आहुतियाँ प्रदान कर दीजिए, राहु अनुकूल हो जाएगा। और कैसे राहु अनुकूल होगा? रुद्राक्ष की माला आप धारण कर लीजिए। रुद्राक्ष की माला आज के दिन आप विशेष रूप से माता के चरणों में चढ़ा दीजिए और उसको आप धारण कर लीजिए पूजा पूर्ण, अनुष्ठान पूर्ण होने पर। तो ये जो है विशेष उपाय है। और चंदन की माला आप धारण कर सकते हैं, इससे भी राहु शांत होते हैं। चांदी की मोटी चेन आप धारण कर सकते हैं, इससे भी राहु शांत होते हैं। ये तमाम तरीके हैं। काला नीला कपड़ा जो है शरीर के ऊपरी हिस्से में ना पहने या कम से कम पहने, नहीं तो राहु आपको जो है दिक्कतें देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा आप सफ़ेद कपड़े पहने, पीला कपड़े पहने, पीले कपड़े, लाल कपड़े, ये सब उपाय आप करें तो निश्चित रूप से लाभ होगा। और आपको हम यह भी बताना चाहते हैं कि राहु जो है वाणी का भी कारक है। आपसे कुछ न कुछ ऐसा गलती वाक्य बुलवा देता है, शब्द निकलवा देता है मुंह से कि कई बार आप जो है काफ़ी नुकसान खा जाते हैं और नुकसान पाने पर आप फिर जो है पश्चाताप करते हैं, क्योंकि राहु वाणी का भी कारक है। इसीलिए कहा जाता है ना कि वाणी सोच विचार के निकालिए, अथवा अगर कभी गलती हो गई तो उसके लिए भगवान से क्षमा मांगने का अवसर आ गया है। आज के दिन आप जो है विशेष रूप से माता के महागौरी स्वरूप को जो है ध्यान कीजिए, उससे जो है राहु शांत होंगे। तो ये जो है विशेष उपाय रहा आपके लिए। आप जो है हमारे जो है इस विशेष कार्यक्रम को देखिए, अपने मित्रों को भी दिखाइए और Expose India चैनल को सब्सक्राइब करिए। विशेष रूप से आपको ऐसे कार्यक्रम हम देते रहेंगे। भगवान की कृपा सबके ऊपर हो, माता की कृपा से सभी सुखी हों, सभी मंगलकारी सबका जीवन हो। धन्यवाद, नमस्कार।